नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर विजयी सोलंकी मेरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों धन हम सबको चाहिए संबुरुद्धी पद प्रतिष्टा वैबो लग्जिरिस लाइफ और उसके लिए मालक्षमी जी की कुरूपा जरूरी है तो आज मैं आपको जोति सास्त्र के माध्यम से ऐसे छोटे-छोटे उपाई बताऊंगा जो आप शुक्रवार के दिन करोगे तो आपके जीवन में धन संबंधी जो समस्य है उसका तुरंत निवारा हो जाएगा जोति सास्त्र में शुक्र को दन वैबव संपदा और लग्जरी का ग्रव माना तो शुक्रवार के दिन आपको साम को दो दिये एक घर के अगनी कौन में और एक अपने उम्रे के पास यानि कि दहलीच के पास गाई के गी का दीपक आपको लगाना है दीपक के अंदर आपको केशर के दो तीन धागे और दीपक में रूई की जगह आपको मौली लाल कलर की मौली से आपको वहां पे दिया जलाना है संध्याकाल के समय जब आप ये करते हो तो उस समय मा लक्ष्मी जी को प्राथना करे कि आपके जीवन के जो भी कश्ट है वो दूर करके आपको संब्रुद्य दे दूसरा प्रोग शुक्रवार के दिन आप लक्ष्मी जी और विश्णो वगवान का सेश्नाग वाल एक प्रतिमा लेली जी और उसके सामने आप ओम श्रीम नमा मंत्र का भी जाप कर सकते हैं और उस दिन आपको छे कन्याओं को 15 साल से कम उम्र की छे बालिकाओं को आपको खीर का भोजन देना है खीर जो आप बनाओगे उसके अंदर भी आपको केसर के दागे डालना है पहले खीर का प्रसाद मा लक्ष्मी जी और विश्णु बगवान को दे करन्याओं को बोजन कराएं और बाद में घर के सभी सदेश्य यह प्रसाद ले दक्सिनावरती संख वो भी बहुत महत्वपुण मानग है दक्सिनावरती संख से आप विश्णु बगवानों लक्ष्मी जी की प्रतीमा को आप जल अभिसेक करो और यह अभिसेक किया हुआ जल आपके घर में उसको आप छिड़के जिससे भी घर के अंदर पॉजिटिव उर्जा आएगे घर की गुरुएनी को वईबो लक्ष्मी का वरत यह भी बहुती सटिक माना गया सरद्धा पुरुवक यह वरत करेंगे तो भी आपको लक्ष्मी जी के कुरुपा प्राप्त होगी लाल की दाप के अनुसार पतनी के लिए पती और पती के लिए पतनी शुक्र है अगर आपका दामपदे जीवन ठीक नहीं है तो आप उसको ठीक करके एक दूसरे को समझे एक दूसरे को सपोर्ट कीजी जिससे भी शुक्र मजबूत होगा और इससे भी आपको मा लक्ष्मी जी की कुरुपा अवर्ष्य प्राप्त होगी शुक्रवार के दिन आपको एक गुलावी या लाल कपड के अंदर पांज कोडिया ले ले और लक्ष्मी जी का एक चांदी hyvin जिसके अंदर लक्ष्मी जी हो और उसकी आप पोटली बना के निजदीक में कोई भी महालक्ष्मी जी का टेंपल है, वहाँ पे जाके पूजारी को उनके चणों में थोड़ा समय रख के उसकी पूजा करने के बाद यहाँ आप वहां पे भी लक्ष्मी जी का स्री सुक्तम का पाठ कीजिए, लक्ष्मी सुक्तम तो ये उपाई करने से आपको मा लक्षमी की और से कुरुपा प्राप्त होगे नमस्कार